तो आसे लिए जाना प्रता है वाटार रॉप्टिंग है और है लाज साथ रॉम्पिए यह वाटार रॉफ्टिंग कर सकते हैं अपार है तीन किलो मुटेर का यह पांसटर पे पर हेडले रहे हैं यह अभी काइठ है यह फोडी जाना है पड़ता है अच्छा बाले वनके पुखाल बिर बाले को अच्छा दिखता है दूने यह सिल खोडी के लिए हम दो निकले हैं यह कट्राव से करीब अस्वी किलो मेंटर कुड़ता है इधर बहुत अच्छा जील का पानी यह यहां से तीन किलो मेटर है यह यहां से तीन किलो मेटर है तो भड़े से जाने में आदे गंट लगते हैं पांस पूरुपए अप दाउन के आगे बताएंगे सिल खोडी में और क्या है यह सिल खोड़ जाने का रास्ता है यह रास्ता थोड़ा सा पत्ला जयूर है कट्रा से मतलब कि मातबैस्मदेवी जो हम लोग गये थे तो वहां से यह रोड जो है थोड़ा पत्ला है लेकिन ही आगे दूरी कम है तीन किलो मेटर है पैदर जाओंगे तो दो घंटे लगेंगे जाने में दो घंटे आने में भोड़े से जाओंगे तो बीस पच्छिस मि अगे यह बता रहा है जिए शिव खोड़ी का मार्केट है यहां से आप आगे जाएंगे वह ब्रीज आपको दिख रहा होगा लेकि में जिम करता हूँ यह ब्रीज दिख रहा है यह ब्रीज आप क्रोस करें तो आपको पहले यात्रा परची करा लेना होगा उसके बाद पर जाएंगे आने में 20 मिट लगता है जाने में आदा गंटा लगता है तो यह सिल्खोडी यह 80 किलोमेटर है कट्रा से हमने गारी कड़ाई थी वहाँ पर कई ट्रेवल तूर वाले हैं जो आपको गारी प्रोवाइड करते हैं अगर दस से उपर लोग हैं तो आप लोग टेम आपको बड़ी गारीया जो है नीचे छोड़ देती है तीन किलोमेटर नीचे वहाँ से आपको यह जो इतरा है मैजिक यह पगड़ के उपर आना होता है